Hello friends and welcome to my channel Neetu special kitchen. Friends आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तहारी। ये बच्चों को और बड़ों को सबको बहुत पसंद आती है और इन दिनों सर्दी है तो वेजिटेबल्स भी बहुत सारी आ रही हैं, तो मैंने इसमें वो सारी वेजिटेबल्स डाली हैं और आप इसे चाहे डिनर में बनाएं चाहे लंच में बनाएं, ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और बन भी बहुत जल्दी जाती है। कितनी बार रोटी खाने का मन नहीं होता तो आप ये बनाएं। फ्रेंड्स आप चाहे इसे अचार के साथ खाएँ, चाहे इसे दही के साथ खाएँ, चाहे इसे hari chutney के साथ खाएँ, ये सभी के साथ बहुत टेस्टी लगती है। तो चलिए बिना देर करे शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने लिया है दो तेज़पात के पत्ते, दो दालचीनी, आठ काली मिर्च और चार लौंग। ये मैंने लिए उड़द की दाल की बड़िया, ये मैंने काटे हैं दो प्याज, ये मटर, ये शिमला मिर्च, ये गाजर, ये फूल गोभी, आलू, आधा टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, एक हरी मिर्च और ये मैंने बारीक बारीक अदरक काटा है। और ये मैंने लिया है एक कटोरी बासमती का साबुत चावल। इसमें हम हमेशा डबल पानी यूज़ करते हैं। मैंने इसे आधा घंटा पहले भिगोया था, मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है। यदि हम लोगों के चावल आधा घंटा भीगे हुए हैं तो हम लोग उसी अकॉर्डिंग पानी डालेंगे, यानी कि हम इसमें डबल पानी डालेंगे। यदि आपने चावल आधे घंटे से ज़्यादा भिगो दिया है, एक घंटा दो घंटा, तो आप पानी की क्वांटिटी कम कर दें। आप उसमें डेढ़ गुना पानी डालें, नहीं तो आपका पुलाव या तहारी घुट जाएगी। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। गैस मैंने जला ली है। मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चम्मच तेल। आप चाहे तो इसे रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं या देसी घी में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे तेल में बनाती हूँ। मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच अचार का तेल। फ्रेंड्स आप सिर्फ एक चम्मच अचार का तेल पकते हुए तेल में डालें, इससे आपकी तहारी का टेस्ट एकदम अलग आएगा। और यदि आप अचार नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर दीजिए, नहीं तो आप बस एक चम्मच मेरे कहने से इसमें डालिए, उसके बाद देखिए आपकी तहारी का टेस्ट कितना अच्छा आएगा। तेल मेरा गर्म हो चुका है। अब मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच ज़ीरा, थोड़ा सा हींग। ज़ीरा भुन जाएगा तब मैं ये बढ़िया इसमें डालूंगी। ज़ीरा मेरा भुन चुका है। अब मैं इसमें ये जो मैंने बढ़िया डाली थी उड़द की दाल की, ये इसमें डाल रही हूँ और सारे खड़े मसाले डाल रही हूँ, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी और करी पत्ता। फ्रेंड्स मैं आपको इलायची दिखाना भूल गई थी, मैं इसमें डाल रही हूँ दो छोटी इलायची। आप चाहे तो इसमें बड़ी भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ प्याज, अदरक लहसुन का पेस्ट और अदरक। आप इसे गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छी तरह भून लें। इसमें मैं डाल रही हूँ आधा टमाटर, हरी मिर्च। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सारी वेजिटेबल्स, आलू, गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, मटर।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ मसाले। आधा चम्मच मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर और फ्रेंड्स मैं डाल रही हूँ इसमें आधा चम्मच पाव भाजी मसाला। यदि आपके पास पाव भाजी मसाला अवेलेबल नहीं है तो आप या तो इसमें बिरयानी मसाला डाल दें। फ्रेंड्स आप लोग सोचते होंगे बिरयानी में मीट होता है या कुछ भी, ऐसा कुछ नहीं होता, उसमें सिर्फ खड़े मसाले पिसे होते हैं और वो मार्केट में ईजिली मिल जाता है। तो आप बिरयानी मसाला इसमें डाल सकते हैं और यदि वो भी नहीं है तो आप मैगी मसाला डाल दीजिए इसमें आधा, या आधा चम्मच बस छोले मसाला डाल दीजिए, उससे भी इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब मैं डाल रही हूँ इसमें ये चावल। मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है। हम इसे बहुत ही सॉफ्ट हाथों से हल्का हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स अब मैं डाल रही हूँ इसमें पानी। मैंने आपको जैसा कि बताया था कि मैंने एक कटोरी चावल लिए हैं, तो मैं डाल रही हूँ उसमें दो कटोरी पानी, क्योंकि मैंने सिर्फ इसको आधा ही घंटा भिगोया था। आप पानी की मात्रा उसी अकॉर्डिंग डालें जितने कि आपके चावल होते हैं, नहीं तो आपकी तहरी घुट जाएगी या फिर कच्ची रह जाएगी। फ्रेंड्स अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी। आप इसकी भी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा ना रखें, और थोड़ा सा हरा धनिया। आप हर चीज़ को एक लिमिटेड मात्रा में ही डालें, क्योंकि हर चीज़ बहुत लिमिटेड ही अच्छी लगती है। यदि आप ज़्यादा डाल देंगे तो वो नहीं अच्छी लगती, कम डाल देंगे तो फिर भी एक बार को चल सकता है। तो आप इसलिए कसूरी मेथी भी बहुत ज़्यादा ना डालें। अब मैं इसमें दो सीटी लगा देती हूँ कुकर बंद करके। फ्रेंड्स इसमें दो सीटी आ चुकी हैं। अब मैं इसे गैस को बंद कर रही हूँ और मैं इसे दस मिनट बाद खोल कर देखूँगी, जब इसकी सीटी निकल जाएगी। फ्रेंड्स सीटी निकल चुकी है। अब हम इसे खोल कर देखेंगे। आप देख सकते हैं एकदम खिले हुई तहारी बनी है। अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। आप एक बार इसे बहुत ही सॉफ्ट हाथों से इस तरह चला लें, जिससे कि ये सारी सब्ज़ी इसमें मिक्स हो जाएगी, क्योंकि जब इसमें बॉयल्ड आता है तो ये सारी सब्जियां ऊपर आ जाती हैं। फ्रेंड्स ये मैंने सर्व कर ली है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये ऊपर से डला हुआ बहुत अच्छा लगता है। मैं हमेशा धनिए की डंडियाँ भी उसके साथ ही काटती हूँ, क्योंकि जब वो मुंह में आती हैं तो उससे उसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच घी।
तो फ्रेंड्स मेरी ये तहारी एकदम रेडी है, मैंने इसे सर्व कर लिया है। आप एक बार इस तरीके से तहारी बनाएं। बस आपको कुछ नहीं डिफरेंट करना है, बस थोड़ा सा ही डिफरेंट करना है। आपको इसमें एक चम्मच तेल डाल देना है अचार का, आधा चम्मच पाव भाजी मसाला डाल देना है, तो उससे आपकी तहारी का जो टेस्ट है वो डबल हो जाएगा। तो एक बार इस तरीके से आप तहारी बनाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी तहारी कैसी बनी। फ्रेंड्स यदि आप मेरी वीडियो को पसंद करते हैं तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.